हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों LIC में 2021 में Job opportunity को लेकर के हम लोग इस video में डिस्कशन करेंगे। LIC assistant, LIC AAO journalist, LIC ADO और LIC का कुछ और भी जो नोटिफिकेशन आता है स्पेशलिस्ट के लिए जो 2020 में आया है, जिसका एग्जाम अभी नहीं हुआ है, इन सभी के बारे में हम लोग इस video में डिस्कस करेंगे। आप सभी को LIC को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको बताने वाला हूं। 2021 में Job opportunity कैसे रहेगा, न्यू रिक्रूटमेंट जो है उसके बारे में जितने सारे डाउट है आप सभी को इस video से क्लियर हो जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सब लोग जो है इस video को लाइक कर दीजिएगा और आप अपने चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा। आप सभी को मैं रियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, स्टडी के लिए मोटिवेट करता हूँ, स्टडी के लिए गाइड करता हूँ। तो आप नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िएगा। दोस्तों LIC के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं और आप लोग video देखने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना, आपको Memory बेस्ड पेपर का आपको लिंक दिया हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको जा करके आप लोग अटेम्प्ट करना। और लास्ट में हम लोग टेस्ट सीरीज के बारे में भी डिस्कस करेंगे। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट टेस्ट सीरीज के लेकर के पूछते रहते हैं, तो आप सभी को बेस्ट क्वालिटी का टेस्ट सीरीज भी बताने वाला हूँ। तो आप लोग video को जो है पूरा अच्छे से जो है देखिएगा। दोस्तों अब एक एक करके इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं। आप लोग इसको अच्छे से सुनिएगा, आपके जितने सारे डाउट है इस video से क्लियर हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले पॉइंट आपको मैं बताना चाहता हूं, LIC में जो अभी एग्जिस्टिंग एम्प्लाई है उनका एज, एवरेज एज लिमिट की बात करें तो मोर देन 40 प्लस है। कोरा के अनुसार से अप्रॉक्सीमेटली जो है 50 ईयर है। यानी दोस्तों LIC में जो है मास रिक्रूटमेंट की बात करें तो नाइन्टीज के बीच में जो हुआ था, उसके बाद जो है 9-10 में LIC assistant का रिक्रूटमेंट हुआ था और 2019 में जो LIC assistant का नोटिफिकेशन आया था उसके बीच में जो है LIC assistant level की रिक्रूटमेंट की बात करें तो नहीं हुआ था। और इसके वजह से जो LIC के जो एग्जिस्टिंग एम्प्लाई हैं उसमें से मैक्सिमम एम्प्लाई जो है 2020 से लेकर के 2024 के बीच में जो है रिटायरमेंट ले रहे हैं। तो LIC आप सभी को पता है कि एक बिग ऑर्गेनाइजेशन है, एक बिग इंश्योरेंस ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पर इस बार की बात करें रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ है। 64 ईयर के हिस्ट्री में LIC में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। और आप सभी को पता है कि LIC में जो वेज रिवीजन को लेकर के चल रहा है, LIC का जो मैनेजमेंट है 16% ऑफर दे रहा है वेज सेटलमेंट को लेकर के, और LIC का जो यूनियन है इसमें और जो है डिमांड कर रहा है। तो इसको लेकर के जो है LIC के यूनियन क्यों डिमांड कर रहा है, क्योंकि LIC का जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छा है, LIC के जो एम्प्लाई है परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा है, इसको लेकर के जो LIC के यूनियन है LIC के मैनेजमेंट को जो है डिमांड कर रहा है। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ अच्छा होगा उसमें जो है डेफिनेटली न्यू वैकेंसी क्रिएट होगा। और LIC की बात करें तो यहाँ पर जो है एवरेज एज एम्प्लाई की बात करें तो मोर देन 40 बहुत बड़ी बात हो गई। तो यहाँ पर 2020 में जो है सबसे ज़्यादा रिटायरमेंट होने वाला है, 2021 में होगा, 2022 में होगा, 23 और 24 तक जो है काफ़ी ज़्यादा रिटायरमेंट होने वाला है। तो डेफिनेटली जो है न्यू वैकेंसी क्रिएट होगा। तो मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों 2021 में LIC में आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा opportunity क्रिएट होने वाला है। शुरू में ही आप सभी को LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, LIC जो स्पेशलिस्ट का नोटिफिकेशन आया था 2020 में, इसका एग्जाम होने वाला था, इसका एग्जाम अभी तक जो है नहीं हुआ है, तो ये एग्जाम जो है 2021 में होगा। LIC ADO का भी नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिलेगा और LIC Assistant का भी नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप LIC में जो Job opportunity को लेकर के आप लोग पूछते रहते हो, काफ़ी अच्छा opportunity है, बस आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना है और अभी से आप अच्छे से प्रिपरेशन करोगे तो LIC में आपका जॉब लग जाएगा। उसके लिए इंश्योरेंस का टॉपिक जो है आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी से शुरू करना पड़ेगा। मैं आप सभी के लिए प्लानिंग कर रहा हूँ कि इंश्योरेंस का टॉपिक कैसे पढ़ना है। मैं जब अपना मैं वेबसाइट लॉन्च करूंगा वहां पर सभी जो है मटेरियल अवेलेबल रहेगा, तो आप लोग जो है वेट कीजिए, बहुत जल्दी जो है अपना वेबसाइट आने वाला है। अभी आप लोग जो है जो बैंकिंग का प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें जो है इंश्योरेंस का भी प्रिपरेशन साथ में आपको जहां से जो भी मटेरियल मिलता है उसको लेकर के पढ़िए। और आप सभी को शुरू में ही L I C double A O journalist का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, उसके बाद एडीओ और असिस्टेंट का भी देखने को मिलेगा। तो अभी से आप अच्छे से प्रिपरेशन किए रहेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। I hope दोस्तों आप सभी को LIC को लेकर के जितने सारे डाउट है इस video से क्लियर हुआ होगा। अब दोस्तों टेस्ट सीरीज को लेकर के बात करते हैं। देखिए किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो आपको बेस्ट क्वालिटी का टेस्ट सीरीज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ग्रेडअप का जो ग्रीन कार्ड टेस्ट सीरीज है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी जो लेटेस्ट पैटर्न पर जो एग्जाम चल रहा है उसी के पैटर्न पर टेस्ट सीरीज बनाया गया है। और दोस्तों इसका नॉमिनल प्राइस है, आपको इसका नॉमिनल प्राइस है टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ से टेस्ट स्टार्ट होता है। और इसमें देख सकते हैं यहाँ पर चार सौ बीस प्लस मॉक है। आप किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, बैंकिंग हो, इंश्योरेंस हो, सभी एग्जाम का आपको इसमें टेस्ट मिल जाएगा। और आप ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो ओनली जो है पंद्रह रुपीज पर मंथ आपको पे करना पड़ेगा। और दोस्तों अभी आप, आप सभी के लिए जो है यहाँ पर ऑफर आया है, मैं देखा इसलिए मैं आप सभी को ये स्क्रीनशॉट शेयर कर दे रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है फोर्टी परसेंट स्पेशल ऑफर चल रहा है। आपको जो है मेरा जो कोड है पंद्रह परसेंट BANKING CAREER आप कोड यूज करोगे तो आपको पंद्रह परसेंट मिलेगा। लेकिन इनके जो है उन्नीस घंटा उन्नीस मिनट अभी बचा हुआ है जब मैं स्क्रीनशॉट लिया था, तो इसमें जो है फोर्टी परसेंट एक्स्ट्रा Discount मिल रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जा करके आप लोग लेना चाहते हो तो आप ले लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें एक्स्ट्रा आपको Discount भी मिल जाएगा। इसलिए मैं स्क्रीनशॉट आप सभी को शेयर कर दिया और टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा है, तो मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि इस टेस्ट सीरीज को आप लगा सकते हैं। इसमें जो है LIC के लिए टेस्ट है। अभी देखिए ई सी जी सी का जो नोटिफिकेशन आया है उसमें जो है दस टेस्ट है और एस बी आई का तो है ही, बाकी सभी एग्जाम का इसमें टेस्ट है, तो इसको आप जा करके ले सकते हैं। और LIC के लिए अच्छे से डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन कीजिए। दो हज़ार इक्कीस में काफ़ी अच्छा opportunity है, दो हज़ार इक्कीस बाईस में और आने वाले टाइम में जो है LIC में अच्छा खासा आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो अभी से आप अच्छे से प्रिपरेशन किए रहेंगे तो आपको LIC में जो है जॉब मिल जाएगा। I hope दोस्तों आप सभी को इस video से मोटिवेशन मिला होगा। इस video को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching Banking Career. God bless you all.